नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Samir Deshkar, मैं नागपुर शहर में रहता हूं और आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Health is wealth इस चैनल के अंदर में। आज हम बात करने वाले hemohim के बारे में, लेकिन एक सवाल होता है, मेरे मन में भी सवाल था, इसलिए मैंने बहुत सारी खोजबीन की उसके ऊपर में कुछ नोट्स भी बनाए और वो नोट्स पढ़कर ही मैं आपको आज के वीडियो के अंदर में जो टॉपिक है मेरा उसके बारे में आपसे बात करने वाला हूँ। आपने भी सुना होगा, बहुत से वीडियोस हमने देखे, बहुत से टेस्टोमोनी देखी और उस रिसर्च भी देखे, उसके अंदर बताया गया है कि hemohim cancer पेशेंट्स में मददगार शामिल होता है और cancer जो सेल्स होते हैं उनको मारने का काम करता है। लेकिन होता क्या है, जब हम किसी cancer पेशेंट्स को hemohim देते तो वो प्रभाव ही देखने नहीं मिलता। कुछ में तो देखने मिलता है, लेकिन कुछ लोगों में यह प्रभाव देखने नहीं मिलता, उल्टा उसका cancer उसको लगता है और फैल गया और शरीर में cancer के सेल्स बढ़ गए और तकलीफें उसको होना चालू हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? क्यों hemohim हम जो पेशेंट्स को दे रहे cancer वाले उस पर काम क्यों नहीं कर रहा है? और क्या सही में hemohim काम करता है cancer पेशेंट पे? इस सवाल का जवाब आज के वीडियो में आपको मिलने वाला है। अगर आप नए चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि इस तरह की नई नई जानकारी सबसे पहले मैं आप लोगों के पास पहुंचा सकूं, इसलिए सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को दबाना जरूरी है। तो जैसा आप जानते हैं, hemohim cancer पेशेंट्स को मदद करता है और बहुत से रिसर्च ने भी यही कहा है कि hemohim cancer सेल्स को मारता है और यह सब होता है एनके सेल्स के माध्यम से। एनके सेल्स यानी क्या? Natural killer cells. Research से यह भी पता चलता है कि एनके सेल cancer सेल्स को दो घंटे में पूरी तरह डिस्ट्रॉय करते हैं। आपके सामने एक फोटो चल रही है, वो फोटो पूरी वीडियो में वही चलेंगी। अब सवाल ये उठता है कि जब एनके सेल्स cancer सेल्स को खत्म कर सकता है तो cancer पेशेंट्स में hemohim इस तरह काम क्यों नहीं करता? बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि hemohim तो एनके सेल्स को रीजनरेशन में मदद करता है बोन मैरो के थ्रू। तो फिर hemohim जब हम cancer पेशेंट्स को देते तब काम क्यों नहीं करता? यह सवाल तो उठता है और इस सवाल का जवाब आप भी चाहते होंगे। तो इस सवाल का जवाब मैं आपको बताता हूं। एक ग्राम जो भी आदमी को cancer हुआ उसका जो ट्यूमर है वह ट्यूमर अगर एक ग्राम का है, उसका जो वजन करोगे आप ऑपरेशन करने के बाद अगर ट्यूमर निकालते हो, उसका अगर वजन करते हो एक ग्राम, यानी जो साइज होता है वन क्यूबिक सेंटीमीटर का साइज होता है, समझ लीजिए मोटा मोटा ट्यूमर का, यानी एक ग्राम उसका वजन होता है। तो उस एक ग्राम के cancer के ट्यूमर के अंदर में औसतन यानी एवरेज अप्रॉक्स 90 cancer कोशिकाएं होती है। एक ग्राम के ट्यूमर में, cancer के ट्यूमर में अप्रॉक्स नब्बे, नाइंटी cancer सेल्स होते हैं। यानी एक बड़े साइज का या मीडियम साइज का अगर cancer का किसी को ट्यूमर होता है तो उसके अंदर में एक लाख से ज्यादा cancer के सेल्स हो सकते हैं। एक ग्राम छोटा सा होता है, एक ग्राम वजन, उसके अंदर में नब्बे cancer के सेल्स होते हैं। और cancer के सेल्स बड़े साइज में दिखते हैं हम लोगों को, पाँच एम एम, छः एम एम, सात एम एम, आठ एम एम, तो ये मीडियम साइज के हो गए। इसमें लगभग औसतन एक लाख से ज्यादा cancer की कोशिकाएं हो सकती है, cancer के सेल्स होते। अब देखते हैं कि इनके जो कोशिकाएं वो cancer सेल्स यानी इनके सेल्स cancer सेल्स को मारने में सक्षम तो जरूर है। तो इनके सेल्स क्या करती है, जब भी किसी cancer सेल्स पे अटैक करती है तो चार लाख cancer सेल्स को मारने में सक्षम होती है। इनके सेल्स जो आपके शरीर के अंदर है, आपने hemohim अभी लिया या नहीं भी लिया, अगर आपके शरीर में इनके सेल्स है तो चार लाख cancer सेल्स को मारने में सक्षम होती है इनके सेल्स, इनकी कोशिकाएं। लेकिन उसके बाद वह खत्म हो जाती है। जहां उन्होंने चार लाख सेल्स को मार दिया ना, उसके बाद वह पूरी तरह से खत्म हो जाती है और उसके अंदर में पेफ्रोरिन और ग्रेनजाइम बी का स्तर भी कम हो जाता है। जब इनके सेल्स खत्म हो गए तो जो पेफ्रोरिन और ग्रेनजाइम, पेफ्रोरिन और ग्रेनजाइम एक प्रकार, एक प्रकार की इम्यूनिटीज है, यह इनका स्तर भी कम हो जाता है। अब देखते हैं कि जब हम इनके सेल्स शरीर में बनाने के लिए किसी herb का इन्फ्यूजन करते हैं, यानी herb का इन्फ्यूजन यानी बात करें हम लोग hemohim ले रहे, तो इनके सेल्स बनने को बारह से चौदह दिन का समय लगता है, वह भी सिर्फ हंड्रेड इनके सेल्स पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड के अंदर में। हंड्रेड इनके सेल्स पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड के अंदर बनने के लिए बारह से चौदह दिन का समय लगता है। जब हम किसी चीज का इन्फ्यूजन यानी कोई हर्ब्स ले रहे, कोई दवा हमने शरीर के अंदर में लिए इनके सेल्स डेवलप करने के लिए, तो बारह से चौदह दिन का समय लगता है। अब सोचिएगा, आपने hemohim लिया और hemohim आपने किसी cancer पेशेंट को दिया और उस cancer पेशेंट के अंदर में hemohim एक्टिवेट हो गया बारह से चौदह दिन के बाद में। बारह से चौदह दिन के बाद में जब उसने एनके सेल्स बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि पहले जो एनके सेल्स बने थे उसके शरीर में जो नेचुरली अवेलेबल थे वो तो खत्म हो गए, उसने चार लाख सेल्स को तो cancer सेल्स को मार दिया। अब hemohim ने जब एनके सेल्स बनाना चालू किया तो हो सकता है कि जो पहले एनके सेल्स बने उसमें इतनी कैपेबिलिटी नहीं थी कि वो चार लाख cancer सेल्स को मार सके, इतनी कैपेबिलिटी नहीं थी। धीरे धीरे इनके सेल्स बढ़ते गए उसके शरीर में, जैसा hemohim लेते गया हो, और फिर इनके सेल्स डिस्ट्रॉय करने लग गए cancer सेल्स को।
अब मैंने आपको क्या बताया, मीडियम साइज का जो गठान होती है, मीडियम साइज का जो ट्यूमर होता है, उसके अंदर में 1 लाख से ज्यादा cancer सेल्स होते हैं मीडियम साइज के। अब हर किसी के शरीर के अंदर में जो गठानें होती है, किसी में 2, किसी में 3, किसी में 4 होती है। तो इनके सेल्स अगर 4 गठान है तो 4 लाख सेल्स को तो मार दिया, तो इनके सेल्स वहीं खत्म हो गया 4 लाख गठानों को मार के। तो फिर से इनके सेल्स बनने के लिए 12 से 14 दिन का समय लगने वाला है आपको। आप hemohim ले रहे हो तो 12 से 14 दिन का समय लगने वाला है। तो उस 12 से 14 दिन के समय के अंदर में जो आपके शरीर के अंदर cancer सेल्स बचे हुए वो बहुत फास्टली ग्रो होते। cancer सेल्स की विशेषता होती है कि वो इतने फास्टली ग्रो होते कि आप भी उसको समझ नहीं पाते या साइंस भी उसको समझ नहीं पा रहा है। बहुत फास्टली ग्रो होते, डबल ट्रिपल, 4 बार, 5 बार, 10 बार, इतने ज़्यादा वो खुद को ग्रो करते। तो जब तक 15 दिन तक, 12 से 14 दिन तक जब तक इनके सेल्स हमारे शरीर में नहीं बनते तब तक cancer सेल्स बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाते, क्योंकि जब पहली बार बना था उसने 4 लाख cancer सेल्स को मार दिया और इनके सेल्स वहाँ खत्म हो गया। फिर दोबारा बनने को 12 से 14 दिन का समय लगा। अगर हम 2 पाउच पर डे दे रहे तो, तो की बात कर रहा हूँ मैं ये, इसीलिए 6 7 8 पाउच रिकमेंडेड होते हैं, क्योंकि आपके शरीर में कितने cancer सेल्स है आपको भी नहीं मालूम, मुझे भी नहीं मालूम, ना डॉक्टर को मालूम है। लेकिन जब आप 8-10 hemohim पर डे ले रहे, कंज्यूम कर रहे, 6 से 8 पर डे hemohim के पाउचेस कंज्यूम कर रहे, तो हम ये समझ सकते कि इनके सेल्स ने 4 लाख cancer सेल्स को मार दिया और कंटिन्यू आप 6-7 पाउच hemohim के पर डे कंज्यूम कर रहे, it means फिर से इनके सेल्स रीजनरेट हो रहे। तो जो 10 दिन 12 दिन के समय लग रहा आपको 2 पाउच hemohim लेने के बाद में, वह समय कम हो जाता है। वह समय जब आप 6 पाउच या 8 पाउच पर डे कंज्यूम करते हो तो समय कम हो जाता है। हो सकता है कि पर डे आपके शरीर के अंदर में उतने सेल्स, 4 लाख सेल्स जनरेट होते होंगे, उससे ज़्यादा भी सेल्स जनरेट होते होंगे, वो रिसर्च करने के बाद ही पता चलेगा, तो उससे ज़्यादा सेल्स भी जनरेट होते होंगे। इसीलिए जो लोगों ने 6 pouch 8 pouch per day Hemohim के कंज्यूम किए हुए cancer पेशेंट्स ने, उनके शरीर से cancer सेल्स पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुके और आपको कंटिन्यू, इसको कंटिन्यू लेना पड़ेगा जब तक आपका शरीर पूरी तरह से cancer सेल्स से फ्री नहीं हो जाता। और उसके बाद भी सेफ्टी के लिए पर डे 2 hemohim जिंदगी भर लीजिएगा। तो दोस्तों, मैंने आज के वीडियो में आपको बताने की कोशिश की कि हम जब hemohim किसी cancer पेशेंट्स को दे रहे तो cancer पेशेंट्स पे hemohim जैसे फॉरेन के जितनी टेस्टोमोनीज हमने देखे उसमें किस तरह से काम करता है वह रिजल्ट्स हमारे यहाँ देखने नहीं मिलता, या हम जब देते तो कुछ दिन तो अच्छा इफेक्ट रहता है और बाद में इफेक्ट कम होना चालू होता है। 12 से 15 दिन बाद उसका इफेक्ट हमको कम होना चालू हो जाता है, कम दिखना चालू हो जाता है, कुछ दिनों बाद बात करूं मैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम पहली बार hemohim देते हैं तो 12 से 14 दिन उनको लगते हैं इनके सेल्स बनने को शरीर के अंदर में। तो 12 से 14 दिन के बाद जब इनके सेल्स ने अटैक कर दिया उसको अच्छा लगता है और फिर से इनके सेल्स बनने को 12 से 14 दिन का समय लगने वाला है।
तो फिर तब तक क्या, तब तक जो cancer सेल्स है शरीर के अंदर में वो दोगुना गति से बढ़ते रहते और शरीर को नुकसान पहुंचाते रहते। इसीलिए एक डोज फिक्स कर लीजिएगा, क्या आप उसका रिपोर्ट्स देख लीजिए, डॉक्टर से बात कीजिए कितना शरीर में फैला हुआ है, उसके हिसाब से आपको डोजेस cancer पेशेंट्स के ऊपर में hemohim के फिक्स करने पड़ेंगे, वह भी cancer के दवा के साथ में। एक, आ, मेरा इसके ऊपर मैं एक बात करूं, मैं एक सेशन होने वाला है, जूम सेशन। वो जूम सेशन मेरे ख्याल से कल ही होगा, एसओएस के टीम के माध्यम से होने वाला है। नागपुर में एसओएस करके हमारा एजुकेशन सेंटर है, उस एजुकेशन सेंटर के माध्यम से कल साढ़े आठ बजे, कल यानी तीस तारीख को साढ़े आठ बजे जूम के ऊपर में सेशन है। मेरे YouTube Link पे, यूट्यूब पे मैं वो लिंक तो दे दूंगा आपको, उस पर आप अटेंड जरूर कीजिएगा उस, अ, मीटिंग को, ताकि आप लोगों को समझ में आए कि hemohim कैसे काम करता है। मैंने तो एक छोटा सा पार्ट आपको आज के वीडियो में बताया, कल के सेशन के अंदर मैं पूरा डिटेल्स जानकारी hemohim की देने वाला हूं, तो जरूर अटेंड कीजिएगा अगर आपको hemohim की पूरी जानकारी चाहिए तो। तो फिर मिलेंगे कल इसी तरह के नए वीडियो में नए विषय के साथ। नमस्कार, जय श्री राम, जय हिंद।